मेरे पेरे फूडी फ्रेंड्स विससे आप सब लोगों का स्वागत है मेरी चैनल पे और आज की जो डिश है वो बहुत ही सिंपल बहुत ही ईजी दिश है और ये गुजरात में आए दिन सब के घर पे बनती ही रहती है और इस डिश का नाम है खटा मुग तो चलिए इस सुप अब इसे हम अच्छे से दो से तीन बार वाश करके कूकर में इसकी चार से पांच सेटी मीडियम फ्लेम पे बचाएंगे जब तक कि हमारा कूकर हो रहा है हम लेंगे एक प्याज और एक टमाटर और इसके बारिक टुकड़े करके हम रेडी लगते हैं यह लिजे दोस्तों प्याज और टमेटो बारी कटके रेडी हो चुका है अब इसको रखते हैं साइड में और लेते हैं हम लसन और अद्रख तो यहाँ पे मैंने मीडियम साइज की पांच कली लसन के लिए है और एक छोटा सा टुकड़ा मैंने लिया है अद्रख का अब इ लसन और अद्रख की पेस्ट बनके रेडी है अब हम देखते हैं कुकर मूंग अच्छे से बॉइल हो चुके हैं चलिए अब इसका लगाते हैं हम फाइनल तड़का थोड़ा सा लेंगे ओईल और उसे हम कड़ाई में गरम करने रखते हैं और जैसे ही ओईल गरम हो जाता है उसमें डालेंगे हम सबसे पहले एक छोटी चमच राई, एक छोटी चमच जीरा, डालेंगे लाल सुखी मिल्खी, थोड़े से डालेंगे करी लिव, हीम डालेंगे एक छोटी चमच और इसमें डालेंगे हम प्याश और इसे अच्छे से हम सोटे करेंगे प्याज के साथ में ही हम अद्रक लसन का पेज भी डाल देंगे और उसको भी बूनेंगे हम आप अद्रक लसन के पेज के जगे पे अगर आपके घर में लसन का चटनी है तो आप लसन का चटनी भी यूज कर सकते हैं अच्छे से हिलाते रहिए और बूनी इसे जैसे ही प्याज का अत्रक लसं का कच्चा पंचला जाता है इसमें हम एड़ करेंगे बारी कटे हुए टोमेटो और इसी भी हम थोड़ी देर के लिए पकाएंगे अब इसमें हम बारी-बारी से सब मसाले एड़ करेंगे, जिसमें सबसे पहले हम एड़ करेंगे एक छोटी चमच हल्दी पाउडर, तीन छोटी चमच लाल मिर्ची पाउडर, दो छोटी चमच धनिया पाउडर, स्वाद अनुसार डालेंगे इसमें हम नमक, तो डाती हो नमक अच्छे से इसको हम बुलेंगे और यह जो मूग होते है ना वो बहुत जादा स्पाइसी नहीं होते मीडियम होते हैं तो हमें इसे थोड़ा सा मालडी रखना है खाने में तक कि छोटे बच्चे बड़े सब लोग खा सके और यह अपनी रेगुलर वाली डीश है होरोस बनान मसाले सब अच्छे से बुन के रेडी होते हैं इसमें हम डालते हैं मूग तो एड़ कर देती हूं उसे अच्छे से हीलाएंगे और इसका में काट आ रहा है जो इस मूग का जान है मैं आपको बताती हूं अभी क्या करना है जैसे कि इस डिश का नाम है खटा मूग तो यह हम को थोड़े से खटे ही बनाने है इसे हम खटे बनाएंगे प्रॉपरली तो उसके लिए मैं लूँगी एक कटोरी भर के बटर मिल्क और यह थोड़ा सा खटा वाला ही बटर मिल्क है अग इसमें एड करूंगी मैं एक छोटी चमच भर के पेशन जो हमें हमारे जो खटे मू आएंगे चाश के साथ साथ हम इसमें लिचोड़ेंगे आधा निंबू और यह तोटली ओप्शनल है अगर आपको कम खटा मूंग चालिए तो आप निंबू मठ डालिए तो यह नॉर्मल खटा होगा लीजे डाल दिया निंबू अब इसे अच्छे से हीला के फिर इसमें थोड़ा पानी अड़ करके इसे हम अच्छे से दस मिनित तक उबालेंगी यह थी कि फ्रेंस मोग अच्छे से बॉयल हो चुके है और अच्छे से सभी मसाले इसमें मिक्स हो चुके हैं और एवन ये गाडे भी तो अब हम गैस का फ्लेम करेंगे और इसमें डापेंगे हम धे सारा धनिया गार्विशीं के लिए और धनिया टेस्स में बहुत ही अच्छा लगता है सभी सब्सक्राइब तो अब इसे करेंगे हम मिक्स अच्छे से देखे मैं आपको इसको नस्दिक से दिखाती हूं जी दोस्तों हमारे खटे मूब बनके रिडी है होप आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो मिलती हूं आप सबसे एक वीड नए वीडियो के साथ तब तक के लिए स्टे ब्लेस से हेल्दी एंड से हैपी एंड बाबाई